Hello guys, I am Ricky and most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. हम लोग फिजिक्स पढ़ रहे थे और फिजिक्स में जो टॉपिक चल रहा था वो है ट्रांसफार्मर। तो इसके पहले वीडियो में हम लोगों ने ट्रांसफार्मर को देखा था। आज समझेंगे कि उसमें देखा ट्रांसफार्मर क्या होता है, इस चीज़ को समझा था। आज हम लोग समझेंगे कि ट्रांसफार्मर कार्य कैसे करता है, किस तरह से वह काम करता है, जो ट्रांसफार्मर है उसकी क्या क्या मैकेनिज्म है, इसको समझेंगे। तो एक प्रश्न है, आप बोर्ड पर देख रहे होंगे कि ट्रांसफार्मर कैसे कार्य करता है। एकदम साफ स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज है, कहीं कुछ नहीं। ट्रांसफार्मर कैसे कार्य करता है, है ना। इसका आंसर भी बगल में ही दे दिया गया है। ट्रांसफार्मर परस्पर प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। बस, ट्रांसफार्मर कैसे कार्य करता है? ट्रांसफार्मर परस्पर प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। परस्पर प्रेरण जिसको mutual induction कहते हैं, तो उसके सिद्धांत पर कार्य करता है। आंसर हो गया। अब प्रश्न उठता है कि परस्पर प्रेरण क्या है, ये mutual induction क्या है। अगर आपको यह जानना है कि ट्रांसफार्मर कैसे कार्य करता है तो आप ये बात जानते हैं कि वो परस्पर प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब समझना यह है कि परस्पर प्रेरण का सिद्धांत क्या है या परस्पर प्रेरण क्या है। अगला प्रश्न उठता है कि परस्पर प्रेरण क्या है या mutual induction क्या है। तो आज की जो वीडियो होगी वह इस पर होगी। हम समझाने का यह प्रयास करेंगे कि mutual induction क्या है या परस्पर प्रेरण किसे कहते हैं। तो आज की वीडियो में यह बेहतरीन होगा, आप अंत तक बने रहिएगा। ये वादा है आपसे कि आपको ए-, एक भी चीज ऐसी नहीं होगी जो इसकी समझ में नहीं आएगी। परस्पर प्रेरण याद नहीं रखना होगा, आपको समझ जाइएगा तो कुछ याद रखने वाली कोई बात ही नहीं है इसमें। देखिए, एक शब्द है परस्पर, है ना। परस्पर, परस्पर का अर्थ होता है एक दूसरे के साथ। परस्पर का मतलब क्या हुआ? एक दूसरे के साथ। और दूसरा है प्रेरण। प्रेरण क्या है? प्रेरण का अर्थ होता है कि जैसे मान लीजिए कोई भी ऐसी क्रिया जो खुद मुझ पर घटित हो रही है, लेकिन अगर सामने वाले को भी हम बिना उसके भौ-, मतलब भौतिक रूप से बिना उसमें सटे, बिना उसको कुछ कहे, अगर वह चीज उस या वह हमसे प्रभावित होता है तो उसको प्रेरण कहते हैं। या मान लीजिए किसी वस्तु के भाव तथा गुण द्वारा उत्पन्न होने वाले प्रभाव को प्रेरण कहते हैं। किसी वस्तु के भाव तथा गुण द्वारा, है ना, किसी वस्तु के भाव तथा गुण द्वारा उत्पन्न होने वाले प्रभाव को प्रेरण कहते हैं। भाव और गुण से दो चीजें साफ अलग-अलग है। जैसे मान लीजिए ये ए है और ये बी है, दोनों एक दूसरे से बहुत दूर है, लेकिन ए पर कुछ ऐसी क्रियाएं होगी, इसके भाव और इसके गुण से अगर बी में बदलाव आता है तो इसको क्या कहेंगे? प्रेरण कहेंगे।
इसके भाव और इसके गुण से अगर बी में चेंजिंग आता है तो हम कहेंगे कि ये क्या है, इससे प्रेरणा ग्रहण कर रहा है, यह प्रेरण से ही प्रेरणा भी बना है। तो क्या कहेंगे कि ए जो ए और बी में क्या है, पारस्परिक प्रेरण है। तो प्रेरण वाली बात समझ में आ गई कि प्रेरण क्या है, कि मतलब दो चीजें हैं, दोनों अलग अलग है, भौतिक रूप से फिजिकली बनावट दोनों का अलग अलग है, लेकिन अगर एक में चेंजिंग लाते हैं तो दूसरे में भी प्रभाव होता है, या एक के गुण का या एक के भाव का प्रभाव दूसरे पर भी होता है। इस घटना को प्रेरण कहते हैं। तो अब बताइए, परस्पर मतलब एक दूसरे के साथ और प्रेरण का मतलब भी आप समझ गए। तो क्या हुआ, एक दूसरे के साथ जो घटित घटना है, मतलब एक पर होने के बाद दूसरे में भी उसका चेंजिंग होता है, इसको क्या बोलते हैं, प्रेरण। इसी से मिलता है प्रेरणा। जैसे मान लीजिए कि कोई भी घटना अगर जीवन में आपका आता है तो आप कहते हैं कि जैसे कोई बड़े आदमी से पूछा जाता है कि आप ये काम कैसे किए, तो वो कहते हैं हमने गांधी जी से प्रेरणा ग्रहण की, हमने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से प्रेरणा ग्रहण किया, या हमने पिताजी से प्रेरणा ग्रहण करके हमने इस मार्ग को अपनाया। तो ये प्रेरणा मतलब क्या हुआ कि पिताजी सामने तो आके नहीं सट गए, लेकिन उसके गुण को, उसके भाव को हमने जीवन में उतारा, हमने आचरण में उतारा, और वो उसको क्या कहा गया, प्रेरणा। मतलब पिताजी को देख करके मुझ में भी बदलाव आ रहा है, उसके गुण उनके भावों से मुझ में चेंजिंग आ रही है, ये क्या है, प्रेरणा है। उसी प्रेरणा का छोटा रूप प्रेरण है। तो ये हो गया प्रेरण। या एक और भी कह सकते हैं कि जब कोई वस्तु दूसरी वस्तु को बिना स्पर्श किए, बिना टच किए, दूसरी वस्तु से अलग होते हुए भी उस पर अपना प्रभाव छोड़ती है, तो इस घटना को हम लोग प्रेरण कहते हैं या इंडक्शन कहते हैं। तो चलिए अब यहां पर परस्पर प्रेरण का मतलब भी आपको साफ-साफ समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। अब आंसर देखिए कि परस्पर प्रेरण क्या है। तो दो कुंडलियों का वह गुण जिसके कारण उनमें से प्रत्येक दूसरे में प्रवाहित होने वाली धारा के किसी भी परिवर्तन का विरोध करता है, दो कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरण कहलाता है। अन्योन्य प्रेरण भी mutual induction है या फिर परस्पर प्रेरण भी mutual induction है, तो दोनों चीज एक ही है, परस्पर प्रेरण कहें या अन्योन्य प्रेरण कहें, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए अब ये बात अगर परस्पर प्रेरण की बातें हैं तो ये ट्रांसफार्मर के टॉपिक पर क्यों आ रहा है, इसके पीछे लॉजिक ये है कि जब आप ट्रांसफार्मर की बनावट को देखेंगे तो उसमें जो है कॉइल जो होता है मित्र, दो अलग अलग आयताकार ये है ना, रेक्टेंगुलर नुमा होता है, और इसमें जो है बहुत सारी कुंडली जो है इसमें लपेटी होती है। आप जानते ही हैं कुंडली है तो उसमें कॉइल लपेटी हुई होगी, तो ऐसी ही संरचना होती है। और दोनों कुंडलियों का हम समझ रहे हैं परस्पर प्रेरण को। तो क्या बोला कि दो कुंडलियों का वह गुण जिसके कारण उनमें से प्रत्येक में प्रवाहित होने वाली धारा, अब दो कुंडली है, एक कुंडली ए है और एक कुंडली बी है, है ना, तो हो रही है प्रवाहित, दोनों में प्रवाहित हो रही धारा, उनमें से प्रत्येक दूसरे में प्रवाहित होने वाली धारा के किसी भी परिवर्तन का विरोध करता है। अब जो धारा इसमें प्रवाहित होती है तो यह क्या करती है, उसमें परिवर्तन, धारा में थोड़ा भी परिवर्तन हो इसका वो क्या करती है, विरोध करती है। अगर मान लीजिए ए में धारा है तो अगर बी में भी धारा है तो इस दोनों सेम होना चाहती है। अगर इसमें इसके धारा में अगर थोड़ा भी परिवर्तन लाना चाहेंगे तो उस परिवर्तन का क्या करती है, वो विरोध करती है। डिफिनेशन थोड़ा सा डीप है, एक बार फिर समझिएगा।
दो कुंडलियों का वह गुण जिसके कारण उनमें से प्रत्येक दूसरे में प्रवाहित होने वाली धारा के किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है। धारा के किसी भी उसमें प्रवाहित होने वाली धारा के किसी भी परिवर्तन का विरोध करती है। अगर इसमें धारा प्रवाहित हो रही है तो इस धारा में जरा भी परिवर्तन होने का विरोध करती है, है ना। इसमें प्रवाहित होने वाली धारा के किसी भी परिवर्तन का विरोध करता है। दो कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरण कहलाता है। ये क्या कहलाता है? दो कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरण कहलाता है। घबराना नहीं है, अभी और भी इससे अच्छा सा डिफिनेशन है और बेहतरीन ढंग से समझेंगे हम लोग। चलिए ये तो हो गया। अब देखिए, यह विरोध इसलिए होता है क्योंकि एक कुंडली में परिवर्तनशील धारा परस्पर प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न करती है। अब यह विरोध क्यों होती है, तो यह इसका जो कारण बता रहा है कि कह रहा है कि विरोध इसलिए होता है क्योंकि एक कुंडली में परिवर्तनशील धारा परस्पर प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न करती है। अगर हम इसमें धारा दे दें तो यह क्या करती है, यह कुंडली जो ए है यह कुंडली बी में भी प्रेरित विद्युत वाहक बल को उत्पन्न करती है। इसलिए वह क्या करता है, उस बीच में प्रवाहित होने धारा का किसी परिवर्तन का विरोध करती है, क्योंकि इसमें अगर धारा देंगे तो क्या होगा, प्रेरित विद्युत वाहक बल बी में भी जो है वह उसमें उत्पन्न होगा। यही बात कहा, यह विरोध इसलिए होता है क्योंकि एक कुंडली में परिवर्तनशील धारा परस्पर प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न करती है। ठीक है, यह भी समझ में नहीं आया, छोड़ दीजिए इसको, अब आगे बढ़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगला देखिए, परस्पर प्रेरण को ही जब किसी कुंडली से प्रवाहित विद्युत धारा में समय के साथ परिवर्तन होता है, जब किसी कुंडली से प्रवाहित विद्युत धारा में, है ना, समय के साथ परिवर्तन होता है तो पास की कुंडली में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है। तो इस परिघटना को पारस्परिक प्रेरण कहते हैं। कहीं कोई दिक्कत नहीं है, राम नाम सत्य है, एकदम आसान सा बात है, कोई नॉर्मल डिफिनेशन है कि किसी कुंडली से प्रेरित विद्युत धारा में, अब मान लीजिए ये कुंडली ए है और ये कुंडली बी है, अगर कुंडली ए में कोई धारा प्रवाहित हो रही है, है ना, तो किसी कुंडली में प्रवाहित विद्युत धारा में समय के साथ परिवर्तन होता है। इस जो एक कुंडली में धारा प्रवाहित हो रहा है इसमें समय के साथ परिवर्तन होता है तो पास की कुंडली में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है। अब लीजिए, इसमें समय के साथ धारा में परिवर्तन हो रहा है कुंडली ए में, और कुंडली बी में क्या हो रहा है, पास की कुंडली में विद्युत वाहक बल प्रेरित हो रहा है, और कुंडली बी में क्या हो रहा है, विद्युत वाहक बल प्रेरित हो रहा है। मतलब क्या, धारा दे रहे हैं ए में, कुंडली ए में समय के साथ धारा में परिवर्तन हो रहा है, है ना, समय के साथ परिवर्तन हो रहा है ना, विद्युत धारा में कुंडली ए में विद्युत धारा देने पर समय के साथ परिवर्तन हो रहा है और कुंडली बी में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है, और इसी घटना को क्या कहते हैं, परस्पर प्रेरण। मेरे मित्र, अगर आपने कहीं भी ट्रांसफार्मर को देखा होगा, पुराने जमाने का घर उर में कहीं रखा हुआ, मुखिया जी के दरवाजे पे कहीं कहीं रखा हुआ रहता है पुराना ट्रांसफार्मर जो खराब उराब है, तो देखिएगा उसमें दो जो है इस तरह से दो अलग अलग, जैसे मान लीजिए ये ट्रांसफार्मर है एक छोटा सा, तो एक इस तरफ और एक इस तरफ, यह दो जो है आयताकारनुमा इस पर जो है क्वाइल लपेटा हुआ ऐसा आपको देखने के लिए मिलेगा। यह क्या है? यह यही है, दो अलग अलग कुंडली है, है ना। ये कुंडली ए है, ये कुंडली बी है। एक में जब धारा जाती है तो क्या होता है, यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र भी पैदा होता है, इसलिए क्या होता है, दूसरे पर प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। और जब एक में धारा दें और दूसरे पर प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाए तो इस घटना को प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं, है ना। जब किसी कुंडली से प्रवाहित विद्युत धारा में समय के साथ परिवर्तन होता है तो पास की कुंडली में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है, तो इस परिघटना को पारस्परिक प्रेरण कहते हैं या mutual induction कहते हैं। चलिए अब अगला डिफिनेशन और देखिए, घबराना नहीं है। यदि तार की दो कुंडली को एक दूसरे के निकट ला दिया जाए, तार की दो कुंडली को एक दूसरे के निकट ला दिया जाए तो चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे से जुड़ जाता है, है ना। देखिए डिफिनेशन सब परस्पर प्रेरण का ही है, लेकिन भाषा अलग अलग है, उसकी शैली अलग अलग है। सब बता रहा है वहीं, पकड़ना कान ही है, ऐसे पकड़ लीजिए या ऐसे पकड़ लीजिए, समझना है परस्पर प्रेरण को। तो यदि तार की दो कुंडली को एक दूसरे से निकट ला दिया जाए तो चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे से जुड़ जाता है। परिणाम स्वरूप दूसरी कुंडली में एक वोल्टेज उत्पन्न होगा। जब दो, अब देखिए कुंडली ए और कुंडली बी है, दोनों को डिस्टेंस पर है, लेकिन अगर एक में धारा प्रवाहित कर दें और ये चुंबकीय क्षेत्र में है, मैग्नेटिक फील्ड में है, तो एक में धारा प्रवाहित कर दें तो दूसरे में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाती है। या यहाँ कह रहा है कि यदि तार की दो कुंडली को एक दूसरे से निकट ला दिया जाए तो चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे से जुड़ जाता है। अब दोनों कुंडली को जब करीब इतना डिस्टेंस पर रखें कि दोनों एक दूसरे से जुड़ जाए, अब मान लीजिए को यहाँ रखेंगे, को यहाँ रखेंगे, तो ट्रांसफार्मर कितना बड़ा हो जाएगा, वो वो होगा ही नहीं, क्योंकि वहां पर क्या होगा, मैग्नेटिक फील्ड के अंतर्गत ही होना चाहिए, तब ना वो काम होगा। ये जो प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है यह दो कुंडली में तभी पॉसिबल है जब दोनों उस एरा में हो, उस क्षेत्र के करीब हो, ठीक है ना। तो वही बोला कि यदि तार की दो कुंडली को एक दूसरे के निकट ला दिया जाए, चुंबकीय क्षेत्र ला दिया जाए तो चुंबकीय क्षेत्र एक दूसरे से जुड़ जाता है। इसका मैग्नेटिक फील्ड, इसका मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे से क्या हो गया, जुड़ जाता है। परिणाम स्वरूप दूसरी कुंडली में एक वोल्टेज उत्पन्न होगा, दूसरे में क्या होगा, एक वोल्टेज उत्पन्न होगा। इसे पारस्परिक अधिष्ठापन कहा जाता है, पारस्परिक अधिष्ठापन कहा जाता है। पारस्परिक अधिष्ठापन कहिए या पारस्परिक प्रेरण कहिए, कोई दिक्कत नहीं है। हिंदी भाषा है, सबका इंग्लिश mutual induction ही है इंग्लिश में, है ना। पारस्परिक अधिष्ठापन कहा जाता है जब वोल्टेज एक कॉइल पर प्रभावित होता है जो दूसरे में वोल्टेज को प्रेरित करता है। एक पर ही धारा दिया हमने, है ना, एक पर धारा दिए और एक पर क्या हो गया, विद्युत वाहक बल खुद ब खुद प्रेरित हो गया। तो ये घटना क्या कहलाती है, mutual induction कहलाती है या पारस्परिक प्रेरण कहलाती है। और देखिए जब पारस्परिक प्रेरण का मतलब हुआ कि दोनों का एक दूसरे के साथ संबंध होना, और जैसे एक, लेकिन हाँ फिजिकली दोनों टच नहीं है, फिजिकली दोनों अलग अलग है। एक बात, अब जब पारस्परिक प्रेरण हुआ तो साथ ही साथ एक सवाल उठता है स्वप्रेरण का भी, पारस्परिक मतलब एक दूसरे के साथ, और स्वप्रेरण मतलब खुद का प्रेरण, मतलब सिर्फ अपने आप का प्रेरण। तो यह भी एक बात में उठता है। तो देखिए अब यहां पर एक, एक डिफिनेशन है स्वप्रेरण का, अर्थात सेल्फ इंडक्शन का। यह भी एक बात उठता है। अगर पारस्परिक प्रेरण को आप समझ रहे हैं तो आपको यह भी समझना चाहिए कि स्वप्रेरण क्या होता है। देखिए, जब किसी कुंडली में प्रवाहित धारा में परिवर्तन करने से उसी कुंडली में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है तो इस घटना को स्वप्रेरण कहते हैं। कितना आसान है, जिसमें धारा प्रवाहित किया हमने उसी में जो है उसी कुंडली में विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो गया। ये हो गया स्वप्रेरण, मतलब खुद का प्रेरण। ये एक ही कॉइल है, इसी में धारा प्रवाहित किए और इसी में क्या हो गया, इसी कुंडली में विद्युत वाहक बल उत्पन्न भी हो गया। दूसरे कुंडली का कहीं कोई जिक्र नहीं है। लेकिन ये हो गया स्वप्रेरण। लेकिन जैसे ही पारस्परिक प्रेरण या म्यूचुअल प्रेरण या अन्योन्य प्रेरण या, या पारस्परिक अधिष्ठापन की बात हो जाएगी तो उसमें क्या होगा, दो कुंडली होगी, दोनों का चुंबकीय क्षेत्र, दोनों एक दूसरे के चुंबकीय क्षेत्र में होगा। उसके बाद एक में धारा प्रवाहित करेंगे और दूसरे में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाएगा। और यह घटना क्या कहलाएगी, यह घटना कहलाएगी स्वप्रेरण, mutual induction. एक बार डिफिनेशन को और देख लीजिए परस्पर प्रेरण का, mutual induction का। जब कुंडली में धारा प्रवाहित करने से समीप रखी एक अन्य कुंडली में विद्युत वाहक बल प्रेरित करता रहता है तो इस घटना को अन्योन्य प्रेरण या mutual induction या परस्पर प्रेरण कहते हैं। साफ सुथरी बात है कि कुंडली में धारा प्रवाहित करेंगे और समीप रखी जो अन्य कुंडली है उसमें विद्युत वाहक बल प्रेरित हो जाएगा, उसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाएगा। मतलब कि साफ सुथरा है, दो अलग अलग कुंडली है, एक में धारा प्रवाहित करते हैं, दोनों एक दूसरे चुंबकीय क्षेत्र में रखी हुई है, एक में धारा प्रवाहित करते हैं, दूसरे में प्रेरित विद्युत बल अपने आप उत्पन्न हो जाता है। इस घटना को हम लोग पारस्परिक प्रेरण कहते हैं। तो मित्र, आज इस पारस्परिक प्रेरण को यहीं एंड करते हैं। हमको लगता है आपको बात समझ में आई होगी और अगले दिन ट्रांसफार्मर कैसे काम करता है उसकी भी और भी चीजें बाकी है, लेकिन हमको लगा कि पहले इसको हम देख लेते हैं, इसलिए हमने यह देख लिया। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।